एक शख्स जो दुनिया की बुराइयों को देखकर, बढ़ते हुए क्राइम को देखकर, वो दुनिया की सारी चीज़ों को त्याग देता है, सबको छोड़कर, अपना घर परिवार छोड़कर जंगलों में चला जाता है, वहीं पर गुफाओं में रहने लगता है, नया धर्म अपना लेता है। लेकिन वहां पर भी मौत उसका पीछा करते हुए पहुंच जाती है और उसके साथ उन जंगलों में जो हैवानियत दरिंदगी की जाती है, एक एक कर कर उसके शरीर के टुकड़े कर दिए जाते हैं। उसकी लाश चार टुकड़ों में पड़ी हुई थी, लेकिन उसके साथ जिस वजह से वहां पर हैवानियत की गई थी वो जानने के बाद और पूरी कहानी जानने के बाद हर कोई चौंक जाता है, मानो पूरे शहर के अंदर बवाल मच जाता है। तो चलते हैं और जानते हैं पूरा मामला। मेरा नाम माज है। अगर आपको हमारी वीडियो देखकर ये पता चलता हो कि दुनिया में कितनी बुराइयां चल रही हैं तो नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दबाकर हमारे चैनल से ज़रूर जुड़ जाइएगा। तो आज की घटना राजस्थान के धौलपुर ज़िले के भीमगढ़ की है। वहाँ पर रहने वाला शेखर खान जो मुस्लिम था, लेकिन उसने कुछ साल पहले अपना मुस्लिम धर्म छोड़कर हिंदू धर्म अपना लिया था और दुनिया से रिश्ता नाता ख़त्म कर कर वो वहीं भीमगढ़ के जंगलों में रहता था, चामड़ माता के मंदिर में, और वहीं पर साधु संत साधु संतों के साथ रहता था। और जो फैमिली वाले थे वो रोज़ाना उसके लिए चाय नाश्ता लेकर शाम को उसकी गुफा में जाते थे, नाश्ता देकर वापस आ जाते थे। और ऐसा ही काफ़ी साल पहले से चल रहा था जब से वो उन गुफाओं में रहता था। लेकिन 18 दिसंबर को वो अचानक से गायब हो जाता है, फैमिली वाले परेशान हो जाते हैं। 18 दिसंबर को उसको उस पूरे जो इलाका था वहाँ पर ढूंढा जाता है, लेकिन वो नहीं मिलता। वहीं 19 तारीख 19 दिसंबर लग जाती है और फिर फैमिली वाले और गांव वालों को बताते हैं। गांव वाले भी परेशान हो जाते हैं क्योंकि शेखर खान बहुत अच्छा साधु था। जितने भी लोग चामड़ माता के मंदिर में चढ़ावा चढ़ाने के लिए जाते थे वो उनका सम्मान देता था, उनकी चढ़ावे को लेता था और वहाँ पर बहुत ज़्यादा श्रद्धा से पूजा पाठ करता था। तो सारे लोग उसको 19 दिसंबर को भी ढूंढते हैं, लेकिन वो नहीं मिलता और लगभग सारे गांव के लोग बहुत ज़्यादा परेशान थे। वहीं 21 तारीख को सुबह के टाइम पर सारा पूरा गांव मिलकर फिर दोबारा से शेखर खान को ढूंढने के लिए जब निकलता है तो वहीं एक नदी थी, नदी के पास देखते हैं कि शेखर खान शेखर खान के कुछ कपड़े पड़े हुए हैं और जो बारू होती है उसमें भी कुछ कपड़े दबे हुए थे। तो जब बारू को गांव के लोग हटा रहे होते हैं तो मानो उनकी चीख निकल जाती है, क्योंकि वहीं पर एक शेखर खान का बीच का हिस्सा कटा हुआ पड़ा हुआ था। गांव के लोगों की पैर कपकपा जाते हैं, मानो उनकी हालत ख़राब हो जाती है। लेकिन जो फैमिली वाले थे वो फ़ौरन शेखर खान की लाश को वहाँ से निकालते हैं। वो एक कपड़े की पोटली में बनी बंधी हुई थी और शेखर खान की जो लाश थी उसके चार टुकड़े हुए थे। फ़ौरन पुलिस को फ़ोन किया जाता है, पुलिस प्रशासन मौके पर पहुंचता है और जो शेखर खान थी, उसका लाश का मुआयना करता है। सारे लोगों के पास सिर्फ एक ही सवाल था कि आखिर शेखर खान की किसी ने क्यों हत्या कर डाली। पुलिस वहीं शेखर खान की लाश को निकालती है, जिस हथियार से हत्या की गई थी उसको आसपास ढूंढा जाता है तो एक कटर मिलता है जिससे शेखर खान की हत्या की गई थी। उसके गले को काटने के बाद उसके शरीर के टुकड़े किए गए थे। पुलिस की तमाम टीमें वहीं पर जो उस जगह का मुआयना करती हैं, पता करती हैं कि आखिर हत्या किसने की होगी। तो पता चलता है जो शेखर खान के साथ के दोस्त दोस्त थे वो भी साधु थे और उन्हीं के साथ शेखर खान का काफ़ी टाइम पहले से विवाद चल रहा था और उन वो भी अभी फ़िलहाल में गायब हैं। और पुलिस जब कुछ लोगों को गिरफ्तार करती है तो पता ये चलता है कि शेखर का और जो साथ के साधु थे उनसे विवाद चल रहा था सिर्फ चढ़ावे को लेकर, क्योंकि ज़्यादा चढ़ावा शेखर के पास आता था और साधुओं के पास वो चढ़ावा नहीं आ पाता था। इस वजह से और साधु उससे गुस्सा थे, खफा थे और इसीलिए उन साधुओं के ग्रुप ने मिलकर शेखर की हत्या की और उसके बाद वहाँ पर लगभग बहुत टाइम तक वहीं पर बैठकर शेखर की लाश को काटा गया और टुकड़ों को वहीं पर फेंक दिया। लेकिन जो मैन साधु है जिसने हत्या का इल्ज़ाम जिसके ऊपर गया है वो फिलहाल में फला फरार चल रहा है। वहाँ के एसएसपी धर्मेंद्र यादव का कहना है कि जल्द उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा और उसी ने इस हत्या की प्लानिंग की थी। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि आखिर लोग हर जगह पर, ऐसा नहीं है कि शहर में जंगल हो या कोई भी जगह हो, वहाँ पर लोगों के दिमाग में अब सिर्फ हत्या करने का ख्याल आता है, दूसरे रास्ते नहीं ढूंढते हैं क्या एक दूसरे से बातचीत कर लें, इस बात को बातचीत करने के बाद ख़त्म कर दें। लेकिन इंसान के दिमाग में सिर्फ आता है कि हत्या कर देते हैं और सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। लेकिन इस घटना पर क्या बोलना चाहेंगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में।